सब्सक्राइब कीजिए YouTube channel new ideas को और दबाइए बेल आइकन हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel new ideas YT में। गाइस, काफ़ी सारे लोगों की डिमांड थी कि जो M two R five है O Level में सेकेंड पेपर, उसके बारे में बताइए कि उसमें उसका Syllabus क्या है, उसमें कौन-कौन से चैप्टर हैं और उस चैप्टर के अंतर्गत हमें कौन-कौन से टॉपिक को पढ़ना है। और काफ़ी लोगों के मन में कन्फ्यूजन थी कि M two R five और एम टू आर फोर में अंतर क्या है, मुझे कौन सा पढ़ना है, एम टू आर फाइव या फिर एम टू आर फोर। तो आज मैं आपको यहाँ पर इस वीडियो में एम टू आर फाइव का Syllabus और एम टू आर फाइव और एम टू आर फोर में से आपको क्या पढ़ना है, आपके एग्ज़ाम में कौन सा क्वेश्चन पेपर आएगा, मैं आपको इसके बारे में जानकारी देने का प्रयास करूँगा। सो गाइस, पहली बात तो ये है कि अगर आपने O Level में एडमिशन 2020 में लिया है, यानी कि आपने O Level का एडमिशन 2020 में लिया है, तो आपको बेशक एम टू आर फाइव पढ़ना है। क्या पढ़ना है? एम टू आर फाइव। ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो मेन मुद्दा है वो है आर फाइव का, ठीक है। तो अगर आपका रजिस्ट्रेशन O Level का आपने 2020 में लिया है तो आपको आर फाइव के जो पेपर हैं M one R five, M two R five, M three R five और एम फोर आर फाइव के पेपर को फॉलो करना है। ध्यान दीजिए, जो आपका एम टू आर फाइव है, जो कि O Level का नया Syllabus है, उसका कोड है एम टू आर फाइव और बुक का नाम है Web designing and publshing. तो ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन अगर आपने O Level में एडमिशन 2020 से पहले लिया था, या आपने 2019 में लिया हो, 18 में लिया हो, 17 में लिया हो, यानी कि आपने 2020 में नहीं लिया है, 2020 से पहले का है, तो इस केस में आप लोग चाहें तो एम टू आर फोर जो कि O Level का ओल्ड Syllabus था, या फिर एम टू आर फाइव जो कि O Level का नया Syllabus है, आप उन दोनों में से किसी को भी फॉलो कर सकते हैं। तो कहने का मीन्स ये है कि जिनका रजिस्ट्रेशन 2020 के पहले का है उनके पास चॉइस है, वो चाहें तो एम टू आर फाइव, वो चाहें तो M two R four. M two R four का जो बुक है उसका नाम है internet technology and web designing, जबकि जो नया Syllabus है जो 2020 के स्टूडेंट हैं उनको पढ़ना है वो आपका है Web designing and publshing. तो आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कौन सा पढ़ना है। अगर आपका रजिस्ट्रेशन 2020 में हुआ तो आपको एम टू आर फाइव यानी कि आपको सारे पेपर आर फाइव के पढ़ने हैं। लेकिन अगर आपका रजिस्ट्रेशन ओल्ड है, 2020 के पहले का है, तो आप लोग आर फाइव या फिर आर फोर के पेपर जो बचे खुचे आपके हैं आप उसमें अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो ये डाउट आपका क्लियर हो गया होगा। अब हम बात करते हैं एम टू आर फाइव जो कि नया Syllabus है, O Level का सेकंड पेपर का Syllabus क्या है उसके बारे में बात करते हैं। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, सपोर्ट कीजिए, ताकि हम आपको अधिक से अधिक कंटेंट को प्रोवाइड करा सकें free of cost. So guys, आइए देखते हैं कि आपको कौन-कौन से टॉपिक्स को कवर करना है।
आपको स्क्रीन पर एक चार्ट दिखाई दे रहा होगा जो है मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन का, कि किस चैप्टर में से कितने नंबर का मैक्सिमम आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। तो जो आपका introduction to web design and editors and H T M L basics है, यानी कि जो स्टार्टिंग के तीन चैप्टर हैं उसमें से अधिकतम 25 नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे अधिकतम, ठीक है। देन इसके बाद जो आपका फोर्थ चैप्टर है सी एस एस, इसमें से आपके अधिकतम 20 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे पार्ट वन और पार्ट बी को मिलाकर। ध्यान दीजिए जो आपके यहाँ पर नंबर दिए गए हैं मैक्सिमम, ये आपके पार्ट ए और पार्ट बी दोनों के हैं, ठीक है। देन इसके बाद जो आपका नेक्स्ट चैप्टर है सी एस एस फ्रेमवर्क, इसमें से अधिकतम 15 नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, जबकि जावा स्क्रिप्ट और एंगुलर जावा स्क्रिप्ट जो चैप्टर है यहाँ से आपको अधिकतम 20 नंबर के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जबकि photo editor, web publishing and browsing से अधिकतम 20 नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। और आपको मालूम होना चाहिए कि जो आपका पेपर है वो 100 मार्क्स का आता है, और मैंने आपको एम वन आर फाइव और एम टू आर फाइव इन दोनों के ही मॉडल पेपर प्रोवाइड करा दिए हैं। अगर आपने उनको नहीं देखा है तो आप उनको देखिए ताकि आपको मालूम पड़ सके कि जो आपका एग्ज़ाम पेपर होता है, क्वेश्चन पेपर होता है, उसमें किस टाइप के कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसका पैटर्न क्या होता है। तो आपको मिल, लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ से उसको देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि आपको कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं। तो जो पहला चैप्टर है उसका नाम है इंट्रोडक्शन टू वेब डिज़ाइन। इसके अंतर्गत आपको internet, W W W, website, working of website, web pages, front end, back end, client and server side scripting, responsive web designing, types of website, static and dynamic website, इनके बारे में पढ़ाया जाएगा, ठीक है। देन इसके बाद जो सेकंड चैप्टर है वो आपका संबंधित है एडिटर से, कि आपको जब आप जब आप लोग वेबसाइट क्रिएट करेंगे तो उसके लिए आपको web page web page design करना पड़ेगा, तो उसके लिए कौन से आप एडिटर का यूज़ करेंगे, जैसे कि आपका नोट पैड प्लस प्लस हो गया, इसका यूज़ कैसे करते हैं, इसमें फ़ाइल कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे एडिटिंग करते हैं, कैसे फ़ाइल को सेव करते हैं, कैसे डाउनलोड करते हैं। तो आपको यहाँ पर सीखना है किसके बारे में, नोट पैड प्लस प्लस और सबलाइम टेक्स्ट एडिटर के बारे में। तो जो मैंने आपको वीडियोस प्रोवाइड कराए हैं H T M L, C S S और जावा स्क्रिप्ट के, मैंने उनको अधिकतम अधिकतर टेक्स्ट एडिटर जो आपका है सबलाइम, मैंने उस पर ही सॉल्व कराए हैं, अगर आपने देखा होगा ध्यान से तो, ठीक है। चलिए देन इसका जो आपका नेक्स्ट चैप्टर है and that is H T M L basics, जिसकी हेल्प से आप लोग वेब पेज को क्रिएट करेंगे। ये एक लैंग्वेज होती है जिससे आप लोग वेब पेज को क्रिएट कर, जो भी कंटेंट आप लोग इस पीडीएफ में देख पा रहे होंगे हाईलाइट किया गया है येलो कलर से, इसका मतलब ये है कि न्यू आइडियाज़ चैनल पर जो आप इस वीडियो को जिस चैनल पर देख रहे हैं वहाँ पर इन टॉपिक्स की वीडियो आपको प्रोवाइड करा दी गई है फ्री ऑफ कॉस्ट। क्योंकि हमने जो बाकी के टॉपिक्स हैं मैंने उनको कवर क्यों नहीं किया, क्योंकि आप लोगों ने सपोर्ट नहीं किया, तो मुझे मजबूरी में इस सीरीज़ को कंटिन्यू नहीं करना पड़ा, मुझे इसको बंद करना पड़ा, स्टॉप करना पड़ा। अगर बट आप लोगों की डिमांड है कि इस सीरीज़ को कंटिन्यू किया जाए तो मैं आप लोगों की रिकमेंडेशन पर जल्द ही चैप्टर वन से जो टॉपिक्स बचे हुए हैं मैं इनको कवर करूंगा। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको वीडियोस मिलेंगी। तो ये आपका था थर्ड चैप्टर जिसमें आप लोग एच टी एम एल के बारे में पढ़ेंगे। देन इसके बाद जो चैप्टर है इसका नाम है सी एस एस। आपने एच टी एम एल की हेल्प से वेब पेज में जो कंटेंट है वेब पेज का आपने स्ट्रक्चर क्रिएट कर लिया है, लेकिन उसको सजाने के लिए, उसको डेकोरेट करने के लिए हम लोग सी एस एस यानी कि कैस्केडिंग स्टाइल शीट का यूज़ करते हैं। तो इसके अंदर आप लोग सी एस एस क्या है, सी एस एस कितने टाइप की होती है, यानी कितने टाइप से अप्लाई कर सकते हैं, सेलेक्टर क्या होता है, प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, टेबल कैसे क्रिएट करते हैं, डिज़ाइन कैसे करते हैं, इमेज गैलरी कैसे क्रिएट करते हैं, ये सब आप लोग इस इसके अंतर्गत सीखेंगे। देन इसके बाद आपका आता है सी एस एस फ्रेमवर्क, जो कि सी एस एस से संबंधित है। मैंने आपको इसकी एक भी वीडियो प्रोवाइड नहीं कराई है, बट मैं आपको जो भी टॉपिक्स बचे हुए हैं मैं उनकी वीडियोस जल्द ही प्रोवाइड कराऊंगा। तो ये आपका था फिफ्थ चैप्टर। देन इसके बाद जावा स्क्रिप्ट, तो इसके अंदर आप, आप लोग सीखेंगे कि जावा स्क्रिप्ट क्या है, क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज क्या होती है, जावा स्क्रिप्ट में वेरिएबल क्या होते हैं, पॉपअप बॉक्स क्या होते हैं, ऑपरेटर क्या होते हैं। तो आप लोग ये तमाम सारे टॉपिक्स को इस चैप्टर के अंतर्गत सीखेंगे। देन इसके बाद आता है फोटो एडिटर। आपने समझ लिया कि इंटरनेट क्या है, वेबसाइट क्या होती है, वेबसाइट कितने टाइप की होती हैं, वेब पेज कैसे क्रिएट करते हैं, कौन सी लैंग्वेज यूज होती है, एडिट कौन से एडिटर का यूज़ करते हैं, सी एस एस क्या होती है। लेकिन अब बात ये आती है कि जब आप लोग वेबसाइट क्रिएट करेंगे तो उसमें आपको इमेजेस बनानी होंगी, तो इमेज बनाने के लिए भी आपको एक एडिटर चाहिए होगा जिसको बोलते हैं फ़ोटो एडिटर। तो आपके सिलेबस में फ़ोटोशॉप है, क्या है? फ़ोटोशॉप। क्या है? फ़ोटोशॉप। आपने नाम सुना होगा फ़ोटोशॉप, एडोब फ़ोटोशॉप, ठीक है, आपने नाम सुना होगा एडोब फ़ोटोशॉप। तो आपको इस चैप्टर के अंतर्गत एडोब फ़ोटोशॉप के बारे में बताया जाएगा कि वो इसमें एडिटिंग कैसे करते हैं, उसमें कौन-कौन से टूल्स होते हैं, ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट को कैसे कंट्रोल करते हैं, एडजस्ट करते हैं, ये सब चीज़ें आपको इस चैप्टर के अंतर्गत सिखाई जाएंगी। देन इसके बाद जो लास्ट चैप्टर है वेब पब्लिशिंग एंड ब्राउजिंग। आपने वेबसाइट क्रिएट कर ली है, अब आप उसको पब्लिक पब्लिक कैसे करेंगे ताकि सारे लोग जो इंटरनेट से जुड़े हैं वो आपके कंटेंट को एक्सेस कर पाएँ, कैसे ब्राउज़ कर सकते हैं। तो ये आपको आपको इस चैप्टर के अंतर्गत सीखने को मिलेगा। यानी कि सबसे पहले आप देखेंगे कि वेब पब्लिशिंग और ब्राउजिंग क्या होता है, एस जी एम एल क्या होता है, डी आई एस यानी कि डॉक्यूमेंट इंटरचेंज क्या होता है, वेब पब्लिशिंग के कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं, सर्च इंजन क्या होता है, डब्ल्यू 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 क्या होता है, एच टी टी पी क्या होता है, पब्लिशिंग टूल क्या होता है। तो आप लोग इन सब टॉपिक्स के बारे में इस चैप्टर के अंतर्गत पढ़ेंगे। अब गाइस अगर आप लोगों को इन चैप्टर की वीडियो क्लास चाहिए और आप नहीं ढूंढ पा रहे हैं, हालांकि मैंने इनके लिए बना दी है प्लेलिस्ट, तो आप वहां से दे सकते हैं, लेकिन फिर भी आपको इन टॉपिक्स की वीडियोस सर्च करने में दिक्कत आ रही है तो मैं क्या करता हूँ, मैं इस वीडियो के लास्ट में एक छोटी सी वीडियो क्लिप ऐड कर दूंगा, जिससे आप लोग मेरे चैनल के जो वीडियोस हैं इन वीडियोस को आप स्टेप बाय स्टेप देख सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट।
गाइस, आप लोग चाहते हैं कि आपके जो बचे हुए टॉपिक्स हैं इस पीडीएफ, इस Syllabus के, इस पेपर के M2 R5 के, उनको कवर कराया जाए, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि और भी साथी हमारे साथ जुड़ सकें और अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकें। सो गाइस, अगर आपके पास कोई डाउट रह गया है तो आप उसे कमेंट कर दीजिए। मैंने आप लोगों के लिए मॉडल पेपर और H T M L, C S S, JavaScript की प्लेलिस्ट बना दी है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से इसको ईजिली वॉच कर सकते हैं और अपनी तैयारी को कंटिन्यू कर सकते हैं। गाइस, अगर आपके पास कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप उसे कमेंट कर दीजिए। अगर आप लोगों को ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you friends.